होली का त्यौहार है। होली के त्यौहार में लोग अपने घर ज़रूर आते हैं। इस त्यौहार को पूरी तरह से धूमधाम से लोग मनाते हैं। उसी तरह से कोरोना का आंकड़ा भी प्रतिदिन 10 प्रतिशत बढ़ रहा है, जिसको लेकर स्वास्थ्य मंत्री ने काफ़ी चिंता जताई है। नमस्कार, मेरा नाम है संजय कुमार और आप देखना शुरू कर चुके हैं The HD News. मंगल पाण्डे स्वास्थ्य मंत्री से जब पत्रकारों ने सवाल पूछा तो उन्होंने साफ तौर से कहा कि जो बाहर देशों में रहते हैं भारत के लोग, वो अपने देश में लौट रहे हैं क्योंकि होली का त्यौहार है। इसको लेकर पूरी तरह से हर जगहों पर सुरक्षा बढ़ा दी गई है। कोरोना का जांच का भी प्रक्रिया बढ़ा दी गई है। पूरे राज्य में पचास हज़ार से अधिक जांच की सुविधा बढ़ाई गई है। रेलवे स्टेशन हो या पटना का एयरपोर्ट हो या बस स्टैंड हो, तमाम जगहों पर पूरे बिहार में सुरक्षा बढ़ाई गई है जांच को लेकर और कोरोना का आंकड़ा प्रतिदिन 10 प्रतिशत बढ़ रहा है, जिसको लेकर स्वास्थ्य मंत्री मंगल पाण्डे ने काफ़ी चिंता जताई है और कहा कि जो प्रांत, जो भारत देश के लोग बाहर से आ रहे हैं, रहते हैं विदेशों में, उनसे कोरोना का आंकड़ा बढ़ सकता है और एक दूसरे से लोग दूरी बनाकर रखें और कोरोना का जो गाइडलाइन दिया गया है उस पर पूरी तरह से पालन करें, लोग अपने से खुद सुरक्षित रहें। क्या कुछ कह रहे हैं स्वास्थ्य मंत्री मंगल पाण्डे, कोरोना का आंकड़ा बढ़ने से काफ़ी चिंतित हैं। जरा उनकी बातों को गौर से सुनिए, मंगल पाण्डे स्वास्थ्य मंत्री की बातों को।
विभाग की तरफ से गाइडलाइन भी जारी हुए हैं सर, किस तरह से लोगों को इस बार बचना होगा, होली है सर।
होली के समय में अपने राज्य के लोग देश के विभिन्न प्रांतों से घर आ रहे हैं और इस समय में हम सब लोगों को चौकसी रखना, सावधानी रखना बहुत ज़रूरी है। चूँकि थोड़ी सी भी असावधानी कोरोना के संक्रमण का फैलाव बहुत तेज़ी से बढ़ा सकती है। और हम सब लोग देख रहे होंगे कि पिछले दस दिनों में राज्य में कोरोना के मरीजों की संख्या में लगातार वृद्धि हो रही है और यह जो वृद्धि है यह निश्चित रूप से हमारी चिंता को बढ़ाता है और इसीलिए हम सब लोगों ने सावधानी भी बढ़ा दी है, जांच बढ़ा दिया है। अब प्रतिदिन पचास हजार से अधिक जांच राज्य के अंदर हो रहे हैं। हवाई अड्डा पे जांच हो रहा है, रेलवे स्टेशनों पे, बस स्टैंड्स पे, सब जगह रैंडम जांच किया जा रहा है और जहां जानकारी मिल रही है तो गांव टोले में भी टीम को भेजा जा रहा है। तो हम सब लोग मरीजों की टेस्टिंग, फिर उसकी ट्रैकिंग और ट्रीटमेंट, ये तीन जो सूत्र हैं उस सूत्र पर काम कर रहे हैं। और इसी का परिणाम है कि जहां देश में बहुत बड़ी संख्या में कोरोना के एक्टिव केसेस बढ़े हैं, वहां देश की तुलना में बिहार में अभी बहुत आ, संयमित है और हम सब लोगों ने इस कोरोना के संक्रमण को बहुत हद तक नियंत्रित किया हुआ है बिहार में। लेकिन मैं बिहार के लोगों से आग्रह करूंगा, कोरोना को हम सब लोग नियंत्रित किए हुए हैं, कोरोना खत्म नहीं हुआ है, इसलिए सावधानी रखनी है। दो गज की दूरी, मास्क पहनना, हाथ धोना, अनावश्यक यात्रा से बचना और जिस उम्र के लोगों को जब टीका लेना है वो टीका जरूर लें, पहला डोज का भी टीका लें और जब समय आए तो दूसरा डोज का टीका लें। और 45 वर्ष से अधिक उम्र के लोगों को 1 अप्रैल से टीका मिलना शुरू होगा। तो ये पूरी जो योजना विभाग ने बनाई है उसमें लोगों का भी सहयोग मिले, ये भी मैं अपील करता हूं। और मुझे उम्मीद है कि अगले दस एक दिनों तक हो सकता है कि संख्या कुछ बढ़ेगी, लेकिन हम उसको नियंत्रण में रखने में सफल हो पाएंगे। और इसीलिए स्वास्थ्य विभाग ने अगले 5 तारीख तक सभी छुट्टियां रद्द कर दी हैं स्वास्थ्य विभाग के सभी लोगों की।